अब आगे बढ़ते हैं। चुनावों का ऐलान बेशक हो गया है, लेकिन अभी अधिकतर पार्टियों के नेताओं को इंतजार है प्रत्याशियों के ऐलान का। जी हां, बहुत से दावेदारों की निगाहें इस पर लगातार टिकी हैं। भाजपा के कुछ मौजूदा विधायकों के टिकट कटने की खबरें भी लगातार मिल रही हैं और इन्हीं खबरों के बीच यूपी भाजपा अध्यक्ष का बयान सामने आ गया है। स्वतंत्र देव सिंह की माने तो किसी विधायक का टिकट नहीं कटेगा।
किसी का टिकट नहीं कटेगा। संसदीय बोर्ड निर्णय करता है, संसदीय बोर्ड निर्णय करेगा। किसी का टिकट नहीं कटेगा। संसदीय बोर्ड निर्णय करता है, संसदीय बोर्ड निर्णय करेगा। किसी का टिकट नहीं कटेगा। संसदीय बोर्ड निर्णय करता है, संसदीय बोर्ड निर्णय करेगा। किसी का टिकट नहीं कटेगा। संसदीय बोर्ड निर्णय करता है, संसदीय बोर्ड निर्णय करेगा। किसी का टिकट नहीं कटेगा।
और चलिए अब बात करेंगे सियासी सफर पर अफसरों की। आचार संहिता लगने के बाद अफसरों के वीआरएस लेने के साथ ही पॉलिटिक्स में एंट्री का सिलसिला भी शुरू हो चुका है और यूपी से ताल्लुक रखने वाले दो अफसरों ने वीआरएस लिया है। कल कानपुर पुलिस कमिश्नर असीम अरुण ने वीआरएस के लिए अप्लाई कर दिया। बहुत जल्द लखनऊ में भाजपा ज्वाइन कर सकते हैं, ये जानकारी है। और उनके कन्नौज से विधानसभा चुनाव लड़ने की चर्चा भी तेज हो चुकी है। दूसरी तरफ ईडी के ज्वाइंट डायरेक्टर रहे राजेश्वर सिंह भी दिल्ली में भाजपा ज्वाइन कर सकते हैं। खबर है कि उन्हें गाजियाबाद की साहिबाबाद सीट से चुनाव लड़वाया जा सकता है। तो दो बड़े अफसर जो कि चुनाव लड़ सकते हैं, इस तरीके के कयास हैं। सियासी सफर पर अफसरों का सिलसिला जारी है और इसी कड़ी में यूपी से जुड़े दो अफसरों ने वीआरएस के लिए अप्लाई किया।
चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तारीखों के ऐलान और आचार संहिता के लगने के बाद कानपुर पुलिस कमिश्नर असीम अरुण ने फेसबुक पर वीआरएस की लिए घोषणा कर दी है। वीआरएस लेकर के अब वो भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता लेंगे और उन्होंने बाकायदा फेसबुक पर एक पत्र लिखा और पत्र लिखने के बाद उसमें लिखा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के सेवा के लिए अब आगे तत्पर रहेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उन्हें भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता के योग्य समझा और उसके लिए उन्होंने उनका धन्यवाद दिया है। साथ में यह भी लिखा गया है कि जो संगठन के पुलिस बलों के संगठन के अनुभव और सिस्टम विकसित करने का कौशल उन्होंने सीखा है, उसके लिए अब वो पार्टी को सेवाएं देंगे और पार्टी में जो विविध अनुभव वाले व्यक्ति हैं उनके साथ काम करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जिक्र भी उन्होंने किया है और साफ तौर पे महात्मा गांधी का जिक्र करते हुए सबसे कमजोर और गरीब व्यक्ति के हित में काम करने के लिए भी उन्होंने लिखा है। आईपीएस की नौकरी छोड़ने के बाद अब वो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के अवसर की समानता की जिक्र करते हुए उन्होंने कहा है कि अब वो गरीबों और जो मजलूम हैं उनके लिए काम करेंगे। अनुसूचित जाति और जनजाति के सभी वर्गों और भाइयों और बहनों के सम्मान, सुरक्षा और उत्थान के लिए कार्य करने की बात असीम अरुण ने फेसबुक पर लिखे इस लेटर पे की है। यह भी कहा जा रहा है कि कन्नौज के किसी सीट से और खासतौर से सदर सीट से, क्योंकि कन्नौज के मूलतः वो निवासी हैं, इसलिए कन्नौज से वो भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर 2022 का विधानसभा चुनाव भी लड़ेंगे। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.